आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किस में ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी-फिफ्टी इंडेक्स में 1-1-2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए 1. लंबी यूदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए 2. जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 3. जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले ग्यार, हमारा share अपने sector का Top Share होना चाहिये इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा share Nifty से better है या नहीं जानी कि पहले तीन points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का Top Share चुनना है तो उस वीड़ियो की links दिस्क्रिप्चन में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1 जानुवरी 2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करण्ट शेर इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए Nifty 50 Shares में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन Nifty 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च 2020 में इस इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई और करण Nifty 50 इन्वेस्टमन की वेल्यू है Nifty में appreciation ज़्यादा हुआ है इसलिए first point Nifty ने जीत लिया है Second point Share में जीता Third point Share में जीता Overall Nifty जीता Chart में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये share और Nifty का index जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया ये share ने कितने percentage का return दिया ये comparison है 1st January 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा ये comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा ये comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा Thank you